है गाईज मेरा आपके बोस्तों अभी फेस्बुक पे एक हाइट टाइम चल रहा है और क्यों न चले क्योंकि फेस्बुक पे आर्णिंग ना तो वीडियो पे शोय हो रहा है ना तो इंसाइट के अंदर शोय हो रहा है और आप में से बहुत सारे प्रियेटर का यही कोशन मु बर नहीं रहा है हर दिन में चेक कर रहा हूं वीडियो पर आर्णिंग भर नहीं रहा है जब के यह अधर पूर आरा के लिएक हाई टाइम है अमें का ही प्लेट्वור्म पर ऐसा हाल है 13 को क्या सारे page का आर्णिंग zoning बद है वो भी हम देखेंगे एक- एक करके तो यह तो मैंने एक page का दिखाया को दूसरा एक page का भी लिया ये page का भी आप देख सकता हो hangery विलकुल जीरो है और आज 13 तारीक कही मैंने सिलेट करके चेक कर रहा हूँ मगर सब पेजों पे एक चीज़ कॉमन है एन अपडेट टू एन इंस्ट्रीम एड तो इंस्ट्रीम एड का फ्यूचर क्या है इंस्ट्रीम एड का किस तरीके का अपडेट अब फेस्बुक करने जा तो हमारे वीडियो पे जो एड इंप्रेशन आएगा जो एड आएगा उसका आर्निंग किसको मिलेगा ओ आर्निंग अगर हमें फेस्बुक नहीं देगा सिर्फ व्यूचर के उपर डिपेंड करके फेस्बुक हमें पैसा देगा वो भी इंस्ट्रीम एड से मॉनेटाइज ह कोई बंदा ऐसा भी है आके कह रहा है कि मुझे 30-40,000 व्यू आ गया अभी तक एक डॉलर इंकम ही नहीं हुआ अब सुनू तो किसका सुनू मानू तो किसका मानू होगा तो क्या होगा फ्यूचर आखिर हमारा कहा पे जा रहा है ये आज के दिन में खराओ के सबसे बड़ा क कोश्चन है फेस्बुक प्लैटफर्म के अंदर और बहुत ही कंफ्यूजिंग कोश्चन है कि फेस्बुक ने यहां पर अपडेट दिया और मैंने जब फेस्बुक के इंटर्णेल टीम से बात किया वो लोग कुछ सही अंसर नहीं दे रहा है कोई सही दिसा दिखा नहीं प यहां पर अप्रोक्सिमेट इंस्ट्रिम एनड अर्र कुछ शो कर रहा है जीरो नहीं हुआ है यहां पर पीम भी शो कर रहा है तो इस से हम एक स्टेटमेंट क्लियर है या एक statement हम रख सकते हैं कि हाला की Facebook पे कुछ changes आये है इंस्ट्रीम एड पे कुछ update आये है आर्निंग्स को लेके मंगर वो सारे page पे same नहीं है सारे page पे data show नहीं कर रहा है ऐसा भी नहीं है अब आगे बरता हूँ और थोड़ा सा page का देखता हूँ यह भी 13 जून का ही मैंने data लिया इस page के case पे भी और इस पे तो ad stream इंस्ट्रीम एड का आर्निंग हो रहा है और rpm भी अच्छा खासा है as compared to other यहाँ पे एक statement clear है हर page के case पे rpm डाउन है cpm डाउन है views डाउन है add आर्निंग डाउन है इंस्ट्रीम एड से यह common है चीजे और कुछ-कुछ page के case पे cpm, rpm और minute view शोनी कर रहा है यह भी clear है यह सारे examples से अब आगे बरता हूँ और और एक page को ले के आया और इस page की case पे इंस्ट्रीम एड का आर्निंग जून का आज के date पे 13 जून का जीरो है और बाकी कोई भी data शोनी कर रहा है अब large but not the least और एक page का case पे आता हूँ इसका भी 13 जून का ही मैं stat open करके रखा हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इंस्ट्रीमेट से आला कि कुछ आर्निंग हो रहा है cpm डाउन नहीं है वो अप है हो गया है आर्पीम आज के date का 13 जून का तो यह data देखने के बाद हमारा जो बहुत सारे assumption था हो पूरा change हो चुका है अभी आर्पीम बहुत घट जाएगा zero हो गया और कभी बरेगा नहीं तो ऐसा भी बात अभी तक तो नहीं है फिरहाल क्योंकि इस page का भी example हमें include करना परेगा और इस तरीके से बहुत सारे page होंगे हाला कि majority जितने भी page अभी तक हमने देखा first से लेके एक एक page को आप लोग को दिखा रहा हो लेके देखके हमने जो समझा उस पे एक ही बात निकल के सामने आ रहा है views डाउन है RPM डाउन है earning डाउन है किसी किसी case पे earning शो ही नहीं कर रहा है बिल्कुल zero है और आज 13 है उसके बाबजूद अभी तक update चल रहा है Facebook का instrument के हवाले से update चल रहा है तभी तो हिला हुआ है सारा areas inside के अंदर और ये थोड़ा time लगेगा ये Facebook ने already बोला भी है यहापर आप देख सकते हो as a result of this change CPM and ad impression will not be displayed and there may be a temporarily reporting delay तो reporting delay जो है वो कहाँ पे हो रहा है earning insight के अंदर तो आप लोगो थोड़ा हिला हुआ दिखेगा अब question ये आता है तो कल हमने जो 12 जून को वीडियो डाला क्या उस पे earning नहीं होगा और 13 जून आज जो हम वीडियो डालेंगे उस पे views तो आ रहा है मगर earning बर नहीं रहा है तो क्या earning नहीं हो रहा है तो चलिए इसका एक आप लोगों को analysis करके दिखाते है इस page का content पे चलते है ठीक है content से पता चलेगा earning हो रहा है के नहीं हो रहा है क्या बिलकुल बंद है या थोरा बहुत हो रहा है क्या है तो यह जो वीडियो है आप देख सकते हैं यह 13 जून को डाला गया है आज morning 8 वजे इस वीडियो को publish किया गया है तो चलिए इस वीडियो का state थोरा देख ले और जाते हैं देखने के लिए ऐनिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है वह देखने के लिए यहां पर एड़ CPM आ रहा है तो यहां पर एड़ CPM शो कर रहा है एप्रोक्सिमेट आपनिंग कितना हुआ है 1.01 डॉलर इस प Annika वीडियो से आर्निंग हुआ है और एड इंप्रेशन अभी भी आ रहा है तो यहां पर देखने के बाद हमारा सारा एजम्शन फिट से हमें रिस्टोर करना परेगा कि आर्निंग विल्कुल 0 हो गया है 13 जून है आज और पूरा 0 है कल भी 0 था ऐसा नहीं है आर्निंग हो रहा ह अब हो सकता है क्योंकि कल आप लोगों को अपडेट में ने दिया था कि अपडेट हो रहा है बेकेंड पे इस बज़े से कुछ कुछ पेजों के केस पे रिपोर्टिंग डिले होने के बज़े से हो सकता है यह सारे स्टेट 0 दिखा रहा है या फिर दिखाई नहीं रहा है ज तो 12 तारिक को अगर आपने वीडियो डाले हो और वीडियो पे स्टेच शो नहीं कर रहा है आपका इंसाइट के अंदर RPM 0 है आर्निंग 0 है तो इसका मतलब 0 नहीं है कुछ नगुछ आर्निंग हो रहा है जो कि अपडेट नहीं हो रहा है रिपोर्टिंग डिले के बज़े से जो के जैसे ही update complete होगा वो फिट से reflect करना शुरूख कर देगा तो इसको लेके tension नहीं लेना है मगर अब सबसे बरा बात जो tension वाला है वो है अगर facebook आने वाले समय पे यह 13 जून से आज से in stream ad का जो आप लोग को revenue generate होगा वो सिर्फ और सिर्फ view के उपर छोड़ दे add impression जो आपके वीडियो पे आ रहा है उस हिसाब से आपको payment ना करे रपीम जो आपका है उस हिसाब से payment ना करे तो क्या आपका profit होगा आने वाले समय पे या loss होगा यह question मैं छोड़ रहा हूँ आप लोगों के उपर क्योंकि मैं अभी के होँगा तो यह जल्दवाजी होगा क्य कोई भी आपडेट आता है तो वो चेंज होने में जादा टाइम नहीं लगता है आप लोग क्या सोचते हो क्या rpm बंद हो जाएगा क्या आप लोग का add impression बंद हो जाएगा क्या आप लोग के वीडियो पे add impression के हिसाब से earning आपको नहीं मिलेगा तो आपको profit होगा या loss होगा अगर facebook आने वाले समय पे आज से ही in stream add का earning सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को आपके views के उपर देगा तो आपको profit होगा loss होगा अगर views के उपर देगा तो आप क्या expect करते हो कितने view पे कितना पैसा expect करते हो और अभी आपको कितना view पे कितना earning मिल रहा है जब आपके वीडि इसा हो रहा है अगर एड इंप्रेशन और आपका जो वीडियो है उस पे एड जो डिस्प्ले होता है उसका earning Facebook आपको नहीं देगा based on RPM अगर नहीं देगा तो हो सकता है आपका आनिंग आने वाले समय पे decrease हो या फिर आनिंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाए क्योंकि हर वीडियो पे हर केटागरी में भ्यूज भर भर के लाना सबसे पहले पॉसिबल नहीं है जैसे अलगरिदम अपडिट हो रहा है जैसे अलगरिदम स्मार्ट हो रहा है जैसे Facebook AI को intervention करके inside घुसा रहा है उस टाइम पे हो सकता है जादा भ्यूज लाके जादा पैसा कमाना बाकी आप लोग क्या सूचते हो जरूर वीडियो के कॉमेंट सेक्षिन में कॉमेंट करके बताना मिलता हो अगरे वीडियो के साथ तो तक आप खुश रहो आबाद रहो और मन में पढ़ाम करें दो बाइ